Hello friends, income tax के केसेस की सीरीज में आज जो केस हम लोग डिस्कस करेंगे उस केस का नाम है principal commissioner of income tax versus Salarpuria Simplex Dwelling LLP. ये केस CALCUTTA HIGH COURT ने डिसाइड किया और इस और ये केस 445 ITR पेज नंबर 712 पर रिपोर्ट किया गया। इस केस का जजमेंट 26 July 2022 को आया। फ्रेंड्स, इस केस को डिस्कस करने का जो मेन औचित्य है वो ये है कि इस केस से ये बात सामने आती है कि INCOME-TAX प्रोसीडिंग्स के अंदर कंसिस्टेंसी का कितना महत्व है। हालांकि ये भी एक सेटल्ड लॉ है कि principle of res judicata INCOME-TAX proceedings पर लागू नहीं होता। प्रिंसिपल ऑफ रेस जुडिकेटा ये कहता है कि हर असेसमेंट ईयर अलग होता है, किसी भी दो असेसमेंट ईयर को एक ही मापदंड पर नहीं रखा जा सकता। लेकिन प्रिंसिपल ऑफ रेस जुडिकेटा का मतलब ये नहीं है कि जो प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी है उसका कोई महत्व ही नहीं है। इस केस के अंदर Assessee का काम जो है वो flats को डेवलप करके बेचना है। Assessee अपनी ACCOUNTING के लिए project completion method को फॉलो कर रहा था, जिसका मतलब यह है कि Assessee अपने प्रॉफिट को तभी बुक करता है जब Assessee का प्रोजेक्ट पूरा कंप्लीट हो जाता है। Assessee को जो भी advances रिसीव होते थे वो advances Assessee अपनी बैलेंस शीट के अंदर लायबिलिटी के अंदर दिखाता था और जो भी खर्चा Assessee अपने प्रोजेक्ट के लिए करता था उस खर्चे को Work in Progress के अंदर अपनी बैलेंस शीट में असेट साइड में दिखाता था। Assessee ये ACCOUNTING treatment project, project completion method काफी सालों से फॉलो कर रहा था, लेकिन जिस असेसमेंट ईयर की ये बात चल रही है, असेसमेंट ईयर 15-16 में Assessee को स्क्रूटनी का नोटिस भेजा गया इस आधार पर कि project completion method की बजाय परसेंटेज completion method क्यों ना अडॉप्ट किया जाए Assessee के केस में। जब असेसमेंट प्रोसीडिंग्स चल रही थी तो Assessee ने project completion method को फॉलो करने के कारण बताए। Assessee का यह भी कहना था कि मैं इस मेथड को पिछले सालों में अडॉप्ट कर रहा हूं और Department ने उस मेथड को पिछले सालों के अंदर माना है और कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया। तो कंसिस्टेंसी के बेसिस पर करंट ईयर के अंदर मेरा मेथड जो है वो नहीं चेंज किया जाना चाहिए। लेकिन असेसिंग ऑफिसर का यह कहना था कि ACCOUNTING स्टैंडर्ड 7 ये कहता है कि Assessee को परसेंटेज completion method फॉलो करना चाहिए, ना कि project completion method फॉलो करना चाहिए। और इस आधार पर असेसिंग ऑफिसर ने Assessee के project completion method को डिसरिगार्ड किया और परसेंटेज completion method लगा करके Assessee का प्रॉफिट कैलकुलेट किया। Assessee अपनी अपील को लेकर के सीआईटी अपील गया। सीआईटी अपील ने और आईटीएटी ने जो असेसिंग ऑफिसर के द्वारा परसेंटेज completion method अडॉप्ट किया गया था उसको डिलीट किया और ये कहा कि जब Assessee एक मेथड को काफी सालों से फॉलो कर रहा है और उस मेथड को डिपार्टमेंट ने अपने असेसमेंट ऑर्डर्स के अंदर माना है और उसके अंदर कोई त्रुटि नहीं है, तो ऐसी परिस्थिति के अंदर जो प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी के आधार पर Assessee के मेथड को सही माना जाना चाहिए और वही उसके प्रॉफिट को कैलकुलेट करने के लिए कंसीडर किया जाना चाहिए। डिपार्टमेंट एज यूजुअल आईटीएटी के ऑर्डर के अगेंस्ट हाई कोर्ट गया और हाई कोर्ट ने भी ये कहा कि जो असेसमेंट ऑर्डर असेसिंग ऑफिसर ने पास किया है वो सही नहीं है, Assessee का project completion method उसको मिलना चाहिए और जो सीआईटी अपील ने और आईटीएटी ने जो ऑर्डर पास किया है उसको CALCUTTA HIGH COURT ने एज इट इज रखा, स्टेटस क्यू रखा। फ्रेंड्स, इस केस को डिस्कस करके एक चीज सामने आती है कि कोर्ट्स भी कहीं ना कहीं ये बात मानती हैं कि जो चीज सेटल हो जाती है और जिसके अंदर कोई मोटे तौर पे कोई त्रुटि नहीं होती तो उसको खाली एक डिपार्टमेंट के ऑफिसर की फैंटेसी की वजह से कि खाली किसी मेथड के अंदर प्रॉफिट बनता है तो खाली इस वजह से वो मेथड फॉलो नहीं किया जाना चाहिए। रैशनलाइजेशन होना चाहिए असेसमेंट प्रोसीडिंग्स के अंदर, क्योंकि यदि कोई मेथड फॉलो किया जाता है जिसमें एक साल के अंदर ज्यादा टैक्स बन रहा है तो जनरली वो अगले सालों में जाकर के टैक्स न्यूट्रल हो जाता है, तो एक सेटल्ड लॉ को डिस्टर्ब नहीं किया जाना चाहिए। वीडियो के अंत में एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है principal commissioner of income tax versus SALARPURIA SIMPLEX DWELLING LLP और ये केस 455 ITR पेज नंबर 712 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर CALCUTTA HIGH COURT ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 26 जुलाई 2022 को आया। Thank you friends.